Brought to you by Tecno Camon 30 series.
दिल्ली में पारा 50 डिग्री से ऊपर पहुंच गया है और इधर भीषण गर्मी के बीच जल संकट दिल्ली में जगह जगह दिखाई पड़ रहा है। यानी पानी की किल्लत की वजह से टैंकरों को लेकर मारामारी हो रही है। उधर दिल्ली सरकार ने यह ऐलान किया है कि वो दिल्ली के जल संकट को लेकर Supreme Court जा रही है और Supreme Court में अर्जी दाखिल कर वो ये गुहार लगाएगी कि हरियाणा को Supreme Court आदेश दे कि वो दिल्ली के हिस्से का पर्याप्त पानी मुहैया कराए। दिल्ली सरकार की तरफ से जल संसाधन मंत्री यानी यहां जल बोर्ड जिनके जिम्मे है आतिशी मरलेना, उन्होंने दिल्ली जमुना का दौरा किया और वहां पर उनका यह कहना है कि चंद्रावल सहित तीनों ओखला, चंद्रावल, तीनों जो जल सं वाटर ट्रीटमेंट प्लांट हैं उनको पर्याप्त जल नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से दिल्ली में जल संकट है। और इसके साथ ही टैंकर की व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए दिल्ली सरकार ने एक योजना बनाई है। योजना यह है कि 200 से ज्यादा ऐसे सेंटर बनाए जाएंगे। एक सेंट्रलाइज वॉर रूम बनाया जा रहा है जिसमें टैंकर्स का आ, लोगों की जो जरूरत है उस वॉर रूम को फोन करेंगे और वहां से 200 पूरी दिल्ली में जगह जगह 200 ऐसे सेंटर बनाए जाएंगे जहां से लोगों को पानी की किल्लत में यानी टैंकर्स मुहैया कराए जाएंगे। यह भी कहा गया है कि दिल्ली में जो वॉर रूम बनाया जा रहा है, centralise war room, water war room, उसकी अगुवाई एक आईएएस ऑफिसर करेंगे। इसके अलावा एसडीएम और एडीएम स्तर के अधिकारी अलग अलग हिस्सों में मॉनिटरिंग करेंगे कि कहीं पर पानी की दिक्कत ना हो। लेकिन रही बात Supreme Court की, Supreme Court में उम्मीद की जा रही है, अब आज तो गुरुवार है तो ऐसे में शुक्रवार तक जब याचिका दायर हो गई तो सही है और नहीं तो अगले हफ्ते यानी अवकाशकालीन पीठ के आगे ये याचिका आ सकती है। दिल्ली सरकार के लीगल टीम के सूत्रों का कहना है कि याचिका लगभग तैयार कर ली गई है और बस अब उसे रजिस्ट्री में सौंपना बाकी है, यानी उसको दाखिल करना बाकी है। हरियाणा सरकार पर यह आरोप लगाए जा रहे हैं कि दिल्ली में पल्ला में जहां से यमुना दिल्ली में एंटर करती है वहां जलस्तर ऐसा हो गया है कि लोग पैदल बिना किसी नाव के, बिना किसी पुल पर चढ़े हुए लोग पानी में से पैदल जमुना पार कर सकते हैं। यानी पानी का स्तर 674 फीट होना चाहिए, जो 670 रह गया, यानी चार फुट यमुना का, का जलस्तर नीचे आ गया है, यानी पानी सूख रहा है। ऐसे में दिल्ली के जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट हैं वो ढंग से काम नहीं कर रहे हैं, उनको पानी, पर्याप्त पानी नहीं मिल रहा है जिससे कि वो पूरी क्षमता से काम कर सकें। जब वाटर ट्रीटमेंट प्लांट को पानी नहीं मिल रहा है तो ऐसे में फिर दिल्ली प्यासी क्यों न मरे और कैसे न मरे। इस शिकायत को लेकर, इस गुहार के साथ दिल्ली सरकार Supreme Court जा रही है और वहां ये कह, कह रही है कि हरियाणा जो जिसने हथनीकुंड बैराज में दिल्ली के हिस्से का पानी रोक रखा है, उस पानी को रिलीज किया जाए ताकि दिल्ली के सूखे कंठ को तर किया जा सके। फिलहाल अब उम्मीद की जा रही है कि अगला हफ्ता शायद इस Supreme Court में इस बात की चर्चा रहेगी और गूंज रहेगी, यानी Supreme Court इस पर सुनवाई करेगा। और दिल्ली सरकार के लीगल टीम का यह भी कहना है कि याचिका दाखिल करने के बाद इसकी अर्जेंट सुनवाई के लिए गुहार लगाई जाएगी, इसे मेंशन किया जाएगा ताकि कोर्ट बाकी अन्य मुद्दों को छोड़कर इस मुद्दे पर सुनवाई पहले करे और याचिका के मुताबिक समुचित आदेश जारी करे जिससे कि प्यासी दिल्ली को राहत मिल सके। क्योंकि गर्मी से राहत तो जब मिलेगी तब मिलेगी, वो तो प्रकृति अपने बस में नहीं है, लेकिन जो चीज बस में है वो ये कि दोनों राज्यों के बीच कोऑर्डिनेशन हो और कोऑर्डिनेशन ऐसा हो कि कम से कम प्यासी दिल्ली के होठ कंठ तर किए जा सकें, उसका इंतजाम हो जाए। फिलहाल अब ये इंतजार है कि याचिका कब दाखिल होती है, लेकिन दिल्ली सरकार ने जिस तरह का संकल्प जताया है, इच्छा शक्ति जताई है, उसको देखते हुए लगता है कि अब किसी भी समय यानी शुक्रवार को भी हो सकता है याचिका दाखिल हो जाए और शुक्रवार को हो जाए तो अगला हफ्ता इस पर सोमवार को जल्दी से जल्दी इस पर सुनवाई हो, उसकी भी कोशिश सरकार करेगी। कैमरामैन संजय कुमार के साथ संजय शर्मा, दिल्ली।